आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello friends, हमारे सामने जो सवाल दे रखा है इसमें बोला है कि यदि एक त्रिभुज की भुजाओं की लंबाइयाँ समांतर श्रेणी में है, इसका सबसे बड़ा कोण सबसे छोटा कोण का दुगना है, तो त्रिभुज की भुजाओं की लंबाइयों का अनुपात क्या होगा। ठीक है, तो सबसे पहले तो एक त्रिभुज बना लेता हूं मैं यहाँ से। ठीक है, ये त्रिभुज मैंने बना लिया, इसका ए बी सी त्रिभुज नाम दे दिया, इसके कोण भी कैपिटल ए बी सी मान लिए मैंने, और इसकी भुजाओं को मैंने मान लिया ए बी सी, छोटे वाले ए बी सी। ठीक है, देखो जब भी भुजाओं और कोण में संबंध दे रखा होता है तो एक सूत्र होता है साइन सूत्र, जिसको साइन रूल भी बोलते हैं। इस तरह से होता है, साइन ए बटा ए बराबर साइन बी बटा बी बराबर साइन सी बटा सी। ठीक है, अब बोला है कि ये जो ए बी सी है वो समांतर श्रेणी में है, तो ए को मैं मान लेता हूँ ए माइनस डी के बराबर, बी को मैं मान लेता हूँ ए के बराबर, और सी को मैं मान लेता हूँ ए प्लस डी के बराबर। ठीक है, यहाँ पे देखो डी सार्वंतर है और ए माइनस डी मैंने प्रथम पद मान लिया। ठीक है, ये दूसरा पद हो गया, ये तीसरा पद आ गया। इसी तरह जो है देखो डी से बढ़ता जा रहा है, मतलब समांतर श्रेणी में है। अब मान रख देता हूँ, और, और क्या बोला है देखो सबसे बड़ी भुजा कौन सी होगी, A plus D. A plus D मतलब सबसे बड़ी भुजा के सामने वाला कोण भी सबसे बड़ा हो गया, मतलब सी जो है सबसे बड़ा कोण हो गया, सबसे छोटी भुजा है ए माइनस डी, तो इसके सामने वाला कोण ये जो है ए सबसे छोटा कोण है, मतलब सबसे छोटा और सबसे बड़ा कोण में क्या संबंध दे रखा है, सबसे बड़ा कोण बराबर है सबसे छोटे कोण के दुगने के। ठीक है, ये आ गया। अब देखो एक और अपने पास जो है संबंध होता है क्या कि जो तीनों कोणों का योग है A plus B plus C, तीनों कोणों का योग जो है वो बराबर हो जाता है अपने पास 180 डिग्री के, या पाई के बराबर भी बोल सकता हूँ। यहाँ पे मैं सी का मान रखूंगा तो ए प्लस बी प्लस दो ए बराबर हो जाएगा पाई के। ठीक है, और अपने पास यहाँ से बी का मान क्या आ जाएगा, पाई माइनस तीन ए के बराबर आ गया। ठीक है, अब देखो ये जो मान दे रखे हैं वो मैं यहाँ पे रख देता हूँ, साइन ए बटा ए माइनस डी बराबर बी का मान क्या है, साइन पाई माइनस तीन है, पाई माइनस तीन है। देखो दूसरे चतुर्थांश में है तो साइन जो थीटा है उसके बराबर ही आ जाता है, तो साइन तीन ए बटा बटा ए बराबर ये हो जाएगा साइन सी बराबर दो ए था तो दो ए बटा सी क्या है? ए प्लस डी। ठीक है, अब देखो दो दो को लेके उनको हल कर लेता हूँ। पहले मैं इसको और इसको हल करता हूँ तो मेरे पास आ जाएगा, देखो साइन ए बटा ए माइनस डी बराबर साइन दो ए, साइन दो ए का सूत्र होता है दो साइन ए कोस ए, दो साइन ए कोस ए बटा ए प्लस डी। अब देखो साइन ए से साइन ए कट जाएगा और दो कोस ए का मान क्या आ जाएगा अपने पास, दो कोस ए का मान आ गया ए प्लस डी बटा ए माइनस डी। इसको मैं समीकरण नंबर एक नाम देता हूँ। अब जो है इसको और इसको हल कर लेता हूँ तो मेरे पास क्या आ जाएगा, देखो साइन ए बटा ए माइनस डी बराबर हो जाएगा, देखो साइन तीन ए का सूत्र क्या होता है, तीन साइन ए माइनस चार साइन ए की घात तीन बटा ए। इसको आगे हल करता हूँ तो देखो साइन ए दोनों तरफ है, कट जाएंगे तो ये अपने पास बच जाएगा, ए उधर चला जाएगा, ए बटा ए माइनस डी बराबर हो जाएगा तीन माइनस चार साइन स्क्वायर ए। ठीक है, अब देखो साइन स्क्वायर ए को कोस स्क्वायर ए में चेंज कर दूंगा क्योंकि मेरे पास कोस ए का मान यहाँ पे दे रखा है। अब देखो ए बटा ए माइनस डी बराबर हो जाएगा तीन माइनस चार गुना एक माइनस कोस स्क्वायर ए। सर्वसमीका लगा दी मैंने। अब इसको आगे हल कर देता हूँ तो मेरे पास आ जाएगा ए बटा ए माइनस डी बराबर तीन माइनस चार प्लस चार कोस स्क्वायर ए। आगे हल करता हूँ तो ये मेरे पास बन जाएगा, देखो चार कोस स्क्वायर ए माइनस एक बराबर ए बटा ए माइनस डी। इसको बोल देता हूँ समीकरण नंबर दो। दोनों समीकरणों को आगे हल करेंगे तो देखो यहाँ से देखो दो कोस ए का मान ए प्लस डी बटा ए माइनस डी था, इसका वर्ग करेंगे तो चार कोस स्क्वायर ए के बराबर हो जाएगा। इसका मान समीकरण एक से दो में रखने पर यह आ जाएगा अपने पास ए प्लस डी बटा ए माइनस डी इसका वर्ग माइनस एक बराबर ए बटा ए माइनस डी। आगे इसको हल करेंगे तो ये आ जाएगा अपने पास ए प्लस डी का वर्ग माइनस ए माइनस डी का वर्ग बटा ए माइनस डी का वर्ग बराबर ए बटा ए माइनस डी। ठीक है, तो देखो यहाँ से आ जाएगा A square plus D square, ये देखो डी है यहाँ पे, बी नहीं है, A square plus D square plus two A D minus, देखो माइनस का ए स्क्वायर, ये माइनस का बी स्क्वायर, ठीक है, और ये माइनस दो ए डी आएगा तो प्लस दो ए डी हो जाएगा, बटा नीचे आ जाएगा। अब देखो ए माइनस डी, ये एक घात इससे कट जाएगी तो ए माइनस डी बच जाएगा, बराबर में ए बच जाएगा। ए माइनस डी उधर जाएगा तो ये देखो ये दोनों तो कट जाएँगे और ये बन जाएगा चार ए डी बराबर ए गुणा ए माइनस डी। ठीक है, यहाँ पे मैं इसलिए काट रहा हूँ क्योंकि ना तो ए माइनस डी ज़ीरो के बराबर है, ना ए ज़ीरो के बराबर है, ठीक है, और ना ही ए प्लस डी ज़ीरो के बराबर है। अब देखो आगे चलते हैं तो चार ए डी इसमें से ए ए से कट जाएगा तो चार डी बराबर मेरे पास आ जाएगा ए माइनस डी, तो ए बराबर आ गया पाँच डी। अब देखो भुजाएँ क्या थी, भुजाएँ मेरे पास क्या थी, ए माइनस डी, ए और ए प्लस डी। ठीक है, अब देखो ए का मान यहाँ पे रखेंगे तो ये आ जाएगा पाँच डी माइनस डी, ये हो जाएगा पाँच डी और ये हो जाएगा पाँच डी प्लस डी, तो ये हो जाएगा चार डी, ये हो जाएगा पाँच डी और ये हो जाएगा छः डी। ठीक है, इनका अनुपात ही तो ज्ञात करना था तो अनुपात निकाल लेता हूँ। तो देखो डी हटा सकता हूँ मैं, ठीक है, क्योंकि तीनों में उभयनिष्ठ है, तो चार अनुपात पाँच अनुपात छः, ये किसका अनुपात आ गया, ये अनुपात आ गया तीनों भुजाओं का, और यही तो मेरे को निकालना था। अब देखो विकल्प देख लेता हूँ, विकल्प अपने पास चौथा विकल्प सही है। Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।